तो चलिए भाई देखिए आज हम लोग शुरू कर रहे हैं नया चैप्टर जिसका नाम है थर्मल प्रॉपर्टीज़ ऑफ मैटर। तो हेडिंग डालें thermal properties of matter, thermal properties of matter, ठीक है। इस चैप्टर में और थर्मोडायनामिक्स में हम हीट के बारे में पढ़ेंगे कि हीट क्या होता है, टेम्परेचर क्या होता है, temperature scales क्या है, और काफ़ी सारे ऐसे प्रोसेस हैं जो आपने डेली लाइफ में देखे हैं, जैसे कि, अ, रिजलेशन प्रोसेस होता है और एनोमलस बिहेवियर ऑफ वाटर, ये काफ़ी सारे ऐसी चीज़ें इसमें जो आपको इन दो चैप्टर्स में पढ़नी है। और जैसा कि अभी मैंने देखा थर्मोडायनेमिक्स में हीट इंजन, हीट पंप हटा दिया गया, तो आपका काफ़ी काम यहाँ पर आसान हो चुका है। आओ तो अभी सबसे पहले हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे कि हीट क्या होता है। देखिए एनर्जी की कई फॉर्म है, आपने कई प्रकार से एनर्जी की फॉर्म पढ़ी हुई है। जैसे आपने मैकेनिकल एनर्जी के बारे में सुना हुआ है, और मैकेनिकल एनर्जी मतलब क्या होता है, काइनेटिक एंड पोटेंशियल एनर्जी, है ना, कि किसी भी बॉडी की जो काइनेटिक और पोटेंशियल एनर्जी है वो आपकी मैकेनिकल एनर्जी होती है। इसी प्रकार से आपने इलेक्ट्रिकल एनर्जी के बारे में पढ़ा हुआ है, है ना, कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो है वो आपकी, आ, आ, इलेक्ट्रिकल एनर्जी के बारे में सुना है आपने, मैग्नेटिक एनर्जी के बारे में सुना है, इंडक्शन एनर्जी के बारे में सुना है, एनर्जी स्टोर्ड इन स्प्रिंग सुना हुआ है, इस साउंड एनर्जी है, लाइट एनर्जी है, light is a kind of radiation और इसके पास भी अपनी एक एनर्जी होती है। इसी प्रकार से एक, एक और एनर्जी की फॉर्म है जिसे बोला जाता है हीट। क्या बोला जाता है? हीट। अब जैसे साउंड एनर्जी क्या है, उसके थ्रू आपका एक डिस्टर्बेंस आगे बढ़ता है और आपको, अ, एक, अ, सिग्नल सुनाई पड़ता है। जैसे कि मैं जो बोल रहा हूँ, आप जो सुन रहे हैं, एक तरीके की साउंड एनर्जी है। इस एनर्जी की खास बात यह है कि ये एनर्जी जब आप तक पहुंचेगी तो आपको एक, अ, सिग्नल मिलेगा जिसको आपका माइंड रीड कर पा रहा है और आपको समझ पा रहा है कि मैं क्या आपको बता रहा हूँ, ठीक। उसी प्रकार से आपका इलेक्ट्रिकल एनर्जी एक ऐसी एनर्जी है जो कि, अ, मतलब चार्ज को आगे बढ़ाती है, मतलब वो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करती है। क्या जनरेट करती है? इलेक्ट्रिसिटी। उसी तरह से आपकी स्प्रिंग एनर्जी एक ऐसी एनर्जी जिसमें स्प्रिंग को खींच के आप उसके अंदर कुछ पोटेंशियल एनर्जी स्टोर करा सकते हैं, उसके थ्रू वर्क ऑब्टेन किया जा सकता है। यानी कि एनर्जी के अलग-अलग फॉर्म से आप अलग-अलग आउटपुट निकाल सकते हैं। उसी प्रकार से हीट भी एक प्रकार की एनर्जी है। हीट क्या है इसके बारे में बहुत सारे एक्सपेरिमेंट होते रहे। आगे मैं आपको बताऊंगा हीट एनर्जी एक तरीके से काइनेटिक एनर्जी को ही एक्सप्लेन करती है, लेकिन अभी वहाँ तक पहुँचने से पहले मैं आपको थोड़ा आसान तरीके से बताता हूँ, ताकि अगर सीधे वो आपको बताऊँगा तो आपको लगेगा ये तो भैया पता नहीं क्या ही बता रहे हैं, ठीक है। तो अभी आप वो सुनिए जो आपने अभी तक पढ़ा हुआ है कि हीट क्या होता है। हीट एक तरीके की एनर्जी है। पहले लोग मानते थे हीट के बारे में मतलब लोग काफ़ी सारे एजम्पशन लगाते थे। कुछ लोग मानते थे कि हीट एक तरीके का फ्लूइड है, जैसे एयर एक तरीके का फ्लूइड है, वाटर एक तरीके का फ्लूइड है, वैसे हीट भी एक प्रकार का फ्लूइड होता है जो तैरता है, जो आगे बढ़ता है। लेकिन बाद में कई थ्योरीज से ये चीज़ गलत हो गई कि नहीं, ऐसा नहीं है, हीट जो है फ्लूइड नहीं हो सकता। ऐसे कई एक्सपेरिमेंट हुए और बाद में फाइनली ये पता चला कि भैया हीट एक प्रकार की क्या है, ऊर्जा है, एक एनर्जी है, और ये इस प्रकार की एनर्जी है, heat is a form of energy by which a body becomes hot and cold. मतलब हीट एक प्रकार की ऐसी एनर्जी है जिसकी हेल्प से बॉडी का टेम्प मतलब या तो हॉट हो जाती है या फिर कोल्ड हो जाती है। जैसे कि अभी आज सर्दियाँ चल रही हैं, आप <clears throat> जो है गर्म पानी का यूज़ करते हैं बिकॉज आपका जो गीज़र है वो हीट एनर्जी जनरेट करके वाटर को हीट करता है। या आपने देखा होगा आपका बर्नर है, आप उसमें जब चाय चढ़ाते हैं तो हीट एक प्रकार की एनर्जी है जो वाटर को हीट करना शुरू करती है। मेरी बात समझ रहे हैं? अभी मैं टेम्परेचर वर्ड यूज़ नहीं कर रहा हूँ, थोड़ी देर में भी यूज़ करूँगा। तो अभी क्या था कि हीट एक ऐसी हीट के लिए कहा गया कि heat is a form of energy by which a body becomes hot and cold, by which a body becomes hot and cold. अब बात आती है कि <clears throat> अगर कहीं पर करंट फ्लो कर रही है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी है तो करंट फ्लो कर रही है, उसको मेजर करने के लिए हमारे पास एमीटर है। कहीं पर अगर हमारे पास लाइट एनर्जी है तो उसको मेजर करने के लिए आपको पता है स्पेक्ट्रोमीटर है। अगर कहीं पर आपकी आ, मतलब फ्लूइड फ्लो कर रहा है तो उसके rate of flow of fluid को निकालने के लिए भी हमारे पास बहुत सारी डिवाइसेस हैं, जैसे वेंचुरी मीटर एंड ऑल। तो इसी प्रकार से अगर एक बॉडी हॉट या कोल्ड हो रही है तो मेजर कैसे किया जाए, हमें इसकी चर्चा करनी थी। कर तो भाई जैसा कि मैंने आपको बताया कि हीट एक ऐसी एनर्जी है जिससे body becomes hot and cold. अब जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हर एक चीज़ को मेजर करने के लिए हमारे पास किसी भी एनर्जी को मेजर करने के लिए, किसी भी क्वांटिटी को मेजर करने के लिए हमारे पास एक स्केल होता है, है ना। जैसे आपको लेंथ मेजर करनी मीटर स्केल है, स्पीड मेजर करनी स्पीडोमीटर है, ठीक। उसी प्रकार से अगर आपको करंट मेजर करनी है आपके पास एमीटर है, आपको अगर लाइट एनर्जी पता करनी स्पेक्ट्रोमीटर है, ऐसे बहुत हर एक डिवाइस अवेलेबल है। उसी प्रकार से अब आपको जैसे मैंने बताया कि heat is a form of energy by which a body becomes hot and cold, तो बॉडी कितनी हॉट हो गई या कितनी कोल्ड हो गई इसको पता करने के लिए भी हमें एक स्केल की ज़रूरत थी, और इस स्केल को नाम दिया गया टेम्परेचर। क्या नाम दिया गया? टेम्परेचर। आपने thermometer के बारे में सुना होगा, thermometer आपने देखा होगा, उसके थ्रू आप टेम्परेचर मेजर करते हैं, ठीक है। अलग अलग thermometers होते हैं, बताऊंगा उनके बारे में थोड़ा सा आपको। लेकिन जहाँ पर हम हीट की बात करते हैं वहाँ पर टेम्परेचर अपने आप आ जाता है। What is temperature? The degree of hotness और coldness of a body is known as temperature. एक बॉडी कितनी डिग्री तक गर्म हो चुकी है, कितनी डिग्री तक वो कोल्ड हो चुकी है, इसको जिसके थ्रू हम मेजर करते हैं, जिस पैरामीटर के थ्रू मेजर करते हैं, उसे क्या बोला जाता है? टेम्परेचर। तो हीट क्या है, हीट की डेफिनेशन क्या दोगे कि heat is the form of energy by which a body becomes hot and cold, and temperature क्या है? It is the degree of hotness और coldness of a body. It is the degree of hotness और कोल्डनेस ऑफ अ बॉडी। तो अब टेम्परेचर, अ, जैसे कि मैंने आपको बोला it is the degree of hotness और कोल्डनेस ऑफ अ बॉडी। तो डिग्री आपने सुना होगा, जहाँ पे भी आप टेम्परेचर मेजर करते हैं degree Celsius, degree, uh, degree Fahrenheit, degree Reaumur, ये सब आप जोड़ते हैं, तो डिग्री इसकी एक यूनिट रहती है। तो टेम्परेचर समझ गया क्या होता है। जैसे हर एक चीज़ को या हर एक क्वांटिटी को मेजर करने के लिए आपके पास एक स्केल है, एक पैरामीटर है, उसी प्रकार से हमने हीट एनर्जी को मेजर करने के लिए भी एक स्केल बनाया है, जिसे हम एक पैरामीटर बनाया, इसे टेम्परेचर बोलते हैं। क्या बोलते हैं कि it is the degree of hotness और कोल्डनेस ऑफ अ बॉडी। अब ये temperature scales जो बनाया गया, ये अलग-अलग साइंटिस्ट ने अलग-अलग प्रकार से बनाए। हमारे चार मेन temperature स्केल हमें पढ़ने हैं। अच्छा, जैसे कि वो डिवाइस जो कि टेम्परेचर को मेजर करती है, यानी डिग्री ऑफ हॉटनेस और कोल्डनेस को पता करती है, उसे thermometer कहा जाता है। क्या कहा जाता है? thermometer. अब thermometer कई प्रकार के होते हैं। मेडिकल यूज़ के लिए आपके पास जो thermometer है, जैसे आप फीवर नापते हैं, वो डिग्री Fahrenheit में आपको बताता है कि इतना फीवर है, या डिग्री Celsius में बताता है। इसके अलावा लेकिन उसकी रेंज बहुत छोटी होती है। हमारे thermometer सिर्फ यही नहीं होते कि आपने जो बुखार नापने वाला thermometer देखा है, कई प्रकार के thermometer होते हैं। अब कहीं पर अगर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, ठीक है, आप जो हमारा घर वाला thermometer होता है, आप उसे खौलते पानी में रख दीजिए, ऐसे डिप करिए, वो फटाक से ब्लास्ट कर जाएगा, क्योंकि उसकी रेंज के बाहर का टेम्परेचर वो मेजर नहीं कर सकता। लेकिन ये काफ़ी खतरनाक होता है, क्योंकि वो जो कांच टूटता है वो बहुत तेज़ी के साथ आता है और आपकी बॉडी में कहीं लग सकता है। और दूसरी चीज़ कि उसके अंदर जो मरकरी होती है वो बहुत पॉइजनस होती है, बहुत ख़तरनाक होती है। तो ये एक्सपेरिमेंट आप कभी घर पे मत करिएगा, आपको बहुत नुकसान देगा, ठीक है। कभी आप गलती से भी इस कोशिश मत करिएगा कि मैं इस प्रकार से इसको बाहर ले जाके बालकनी में करके देख लेता हूँ, कि क्योंकि वो मरकरी कहीं भी गिरेगी, किसी न किसी को नुकसान कर सकती है। आ, इवन आपके घर के टहलते वहलते कोई जानवर है, वहाँ कुछ पड़ा हो खा गया, साथ में मरकरी खा गया, तो उसको काफ़ी दिक्कत होगी। तो इसलिए आप ये एक्सपेरिमेंट कृपया ना करिएगा। लेकिन मैं आपको बस ये बता रहा हूँ कि वो जो मरकरी है, उस मरकरी को अगर आप, मतलब जो आपका thermometer अगर आप सब चाय में डाल दीजिए, अपने घर की चाय में या पानी में, वो ब्लास्ट कर जाएगा, क्योंकि उसकी रेंज उतनी बनाई नहीं गई। वो तो सिर्फ आप क्या मेजर करने के लिए बनाया गया है, आपका बॉडी फीवर, बॉडी फीवर 100 डिग्री Celsius हो ही नहीं सकता, हो गया तो मतलब समझ रहे होंगे आप <laughs> मतलब उसकी रेंज जो मैक्सिमम अगर उससे ऊपर आपको फीवर है तो लाइफ थ्रेटनिंग हो जाता है वो, किसी भी आदमी के लिए, तो इसलिए उसकी रेंज इतनी नहीं बनाएगी। तो और भी रेंज होती है, जैसे प्लेटिनम थर-, प्लेटिनम, अ, प्लेटिनम thermometer होता है जो हाई टेम्परेचर को मेजर किया जाता है, सीबैक इफेक्ट thermometers होते हैं, थर्मोकपल thermometers होते हैं, कई प्रकार के thermometer बनाए गए हैं, जैसी रेंज वैसा thermometer, ठीक है। अब यहाँ आपको 3000 4000 डिग्री Celsius मेजर करना है तो अपना वो बुखार वाला लेके नहीं जाएंगे, अभी बताते हैं कितना टेम्परेचर, ऐसा नहीं करेंगे ना। तो उसके लिए अलग अलग रेंज के लिए अलग डिवाइस बनाई गई। खैर हमें उन सबको पढ़ने की जरूरत नहीं, हमें कुछ चार पांच बेसिक thermometers के बारे में पढ़ना है। तो सबसे पहले आप समझ गए हीट क्या है। Heat is the form of energy by which a body becomes hot and cold. What is temperature? The degree of hotness or coldness of a body is known as what? Temperature. What is thermometer? A device which is used to measure the temperature is known as what? Thermometer. फटाफट इसे लिख लीजिए।
अरे शांत हो जाओ भाई। अब देखिए क्या है यहाँ पर। आ, देखिए मैंने आप जैसा कि आपको बताया कि हमारे पास तीन चीज़ें हमने पढ़ी, हीट, टेम्परेचर एंड thermometers. तो हमारे कुछ बेसिक thermometers हैं जिनको हमें ध्यान रखना है। हमारे ये चार बेसिक thermometer हैं, एक है Celsius स्केल, एक है Fahrenheit स्केल, एक है kelvin स्केल और एक है reaumur स्केल। अब ये स्केल्स कैसे हैं, देखिए हमने जब भी ये स्केल बनाए हैं, ये मतलब इन स्केल्स में हमने क्या करा, एक पॉइंट लिया, लोवेस्ट पॉइंट, जैसे बोला गया आइस पॉइंट, जहां पर वाटर फ्रीज हो जाता है, ठीक है ना, उसे हम बोलते हैं कौन सा पॉइंट, आइस पॉइंट बोलते हैं। तो हमने एक आइस पॉइंट बनाया और एक स्टीम पॉइंट बनाया जहां पर वही वाटर स्टीम में कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है। तो अब इसको ध्यान में रखते हुए हमने दो पॉइंट ढूंढे, एक था आइस पॉइंट और एक था हमारा कौन सा, स्टीम पॉइंट। तो आई, सबसे पहला स्केल हमारे Celsius ने दिया। हमें Celsius ने जो स्केल दिया उसमें उन्होंने कहा कि आइस पॉइंट को उन्होंने ज़ीरो लिया और स्टीम पॉइंट को कितना लिया, हंड्रेड, और इसके बीच के ज़ीरो से हंड्रेड के पार्ट को उन्होंने, मतलब ज़ीरो से लेके हंड्रेड तक का जो स्केल था उसको उन्होंने हंड्रेड इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करा। कितने? यहाँ पर हंड्रेड इक्वल पार्ट्स थे और हर एक पार्ट जो है वो एक डिग्री को डिफाइन कर रहा था। मतलब ज़ीरो डिग्री Celsius से शुरू होगा, ठीक है, one degree Celsius, two degree Celsius, three degree Celsius करते करते कहां तक पहुंचेगा, हंड्रेड डिग्री Celsius. यानी कि हमारा सबसे पहला स्केल Celsius ने हमें दिया और उन्होंने उस स्केल को, उसका, उसका आइस पॉइंट उन्होंने ज़ीरो पर लिया और स्टीम पॉइंट उन्होंने कितने पर लिया, हंड्रेड पर, और उसको हंड्रेड इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। मेरी बात समझ गए? इसके बाद दूसरे साइंटिस्ट है, उनका नहीं, मैं भी अपना एक स्केल दूंगा, मेरा भी मन कर रहा है। उन्होंने कहा कि मेरा, मैं अपना स्केल बनाऊंगा, मैं Celsius को नहीं मानूंगा, उससे मेरा छत्तीस का आंकड़ा है। उसने कहा कि भाई देखिए मेरा जो है, मेरा जो स्केल है उसका आइस पॉइंट कितने पर रहेगा, थर्टी टू, ठीक है, और उसने कहा कि मेरा जो स्टीम पॉइंट है वो कितने पर रहेगा, टू वन टू, और ये पूरा कितने इक्वल पार्ट्स में डिवाइड था, वन एटी इक्वल पार्ट्स। कितने डिवाइड था, आप, अ, वन, अ, थर्टी टू में आप वन एटी जोड़िए तो टू वन टू आता है। तो यानी कि इनका जो स्केल है वो कितने इक्वल पार्ट्स में डिवाइड था, वन एटी इक्वल पार्ट्स। कितने इक्वल पार्ट्स, वन एटी इक्वल पार्ट्स में डिवाइड था, जहां पर इसकी जो यूनिट थी वो डिग्री Celsius थी और इसकी जो यूनिट थी वो डिग्री क्या थी, Fahrenheit. जहां पर एक मतलब एक सेक्शन मतलब बत्तीस, इन्होंने टोटल 180 इक्वल पार्ट डिवाइड करे, जिसमें से एक पार्ट एक डिग्री Fahrenheit को शो कर रहा था। मतलब कि Fahrenheit का जो स्केल है अगर वो 32 दिखा रहा है, इसका मतलब आपका उस वक्त वाटर क्या हो चुका है, फ्रीज हो चुका है, वो आइस पॉइंट है जिसे फ्रीजिंग पॉइंट बोला जाता है। और अगर वाटर बॉयल कर रहा है तो इनका स्केल 212 दिखाएगा, यानी 212 डिग्री Fahrenheit. यानी कि अगर आपसे पूछे कितने डिग्री Fahrenheit पर वाटर बॉयल होता है तो कितना बताओगे, 212। कितने डिग्री Fahrenheit पर वाटर फ्रीज हो जाता है, 32 डिग्री Fahrenheit पर। इसके बाद हमारे एक साइंट-, आ, दूसरे साइंटिस्ट आए जिनका नाम था, तीसरे साइंटिस्ट, उनका नाम था kelvin. उन्होंने अपना एक नया स्केल बनाया और ये एक्चुअल में सबसे अच्छा स्केल यही है। अभी बताऊंगा क्यों है, इससे काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन हमें मिलेंगी। तो इसके बाद हमारे एक साइंटिस्ट था kelvin, उन्होंने kelvin ने एक अपना नया स्केल बनाया। उन्होंने कहा कि मेरा स्केल जो है उसका जो आइस पॉइंट है वो 273.15 kelvin पर होगा और इसमें हम लोग कोई डिग्री नहीं लगाते, इसकी यूनिट सीधे से क्या लिखी जाती है, kelvin. बाकी सबके साथ डिग्री मेंशन किया जाएगा, बट अगर आप टेम्परेचर kelvin में मेजर कर रहे हैं तो kelvin में मेजर करते वक्त आपको सिर्फ के लिखना है, उसमें डिग्री के नहीं लिखेंगे। अगर आप डिग्री के लिखते हैं तो गलत मान लिया जाएगा। तो इसका मतलब कि हमारा जो kelvin स्केल आया, kelvin स्केल ने यह कहा कि मेरा जो आइस पॉइंट है वो 273.15 पर होगा और, अ, मेरा जो, अ, बॉइलिंग पॉइंट है, स्टीम पॉइंट है, वो three seven, uh, three seventy three point one five होगा। और इसको उन्होंने कितने इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करा था, 100 इक्वल पार्ट्स। कितने पार्ट थे? ये भी 100 इक्वल पार्ट में था, जहां पर एक पार्ट हमारा एक डिग्री, अ, 1 kelvin को डिफाइन कर रहा था। इसके बाद एक दूसरे साइंटिस्ट थे जो बहुत अफवाहें फैलाते थे, Reaumur नाम था उनका, ठीक है, हमने उनका नाम Reaumur रख दिया था। तो Reaumur स्केल <laughs> तो Reaumur स्केल थे, उन्होंने कहा कि सर मेरे नाम पे भी एक स्केल बना दीजिए, मेरा भी नाम याद किया जाए, क्योंकि अफवाह बहुत फैलाते थे इसलिए हमने कम इनको ज़्यादा प्रेफरेंस दी, लेकिन हमने इनके नाम पे भी एक स्केल बना दिया। Reaumur स्केल हमारा आइस पॉइंट कितने पर होता है, 0, जैसा Celsius वाला है, लेकिन इनका स्टीम पॉइंट कितने पर था, अस्सी, कितना था, अस्सी। तो इन्होंने कितने इक्वल पार्ट डिवाइड करे, 80 इक्वल पार्ट्स, और हर एक पार्ट एक डिग्री Reaumur को डिफाइन करता है, मतलब 0 degree Reaumur, 1 degree Reaumur, 2 degree Reaumur. तो डिग्री कितने कितने के साथ मेंशन करा जाएगा, Celsius स्केल, Fahrenheit स्केल और Reaumur स्केल। और किसके साथ डिग्री मेंशन नहीं किया जाएगा, kelvin स्केल। अच्छा, तो हमारा पहला स्केल हो गया Celsius, दूसरा हो गया Fahrenheit, तीसरा हो गया kelvin और चौथा हो गया Reaumur। अब इनके बीच में एक रिलेशन होता है, जो रिलेशन आपके 1 मार्कर क्वेश्चन बन सकते हैं कि टेम्परेचर इतने पे दिया गया डिग्री Celsius में, उसको kelvin में बदलो, या kelvin में दिया Fahrenheit में बदलो, या Fahrenheit में दिया Reaumur में बदलो, इनका आपस में रिलेशन निकालना होता है। तो वो रिलेशन के लिए आप इसका एक ट्रिक याद रखिए, उसी से आप इसे याद रखिएगा। वो ये है कि <clears throat> जो रिलेशन है मैं आपको बताता हूं। आप सबसे पहले टेम्परेचर एट डिग्री Celsius लिखिए, अपॉन लगाइए। टेम्परेचर एट Fahrenheit लिखिए, अपॉन लगाइए। टेम्परेचर एट kelvin लिखिए, अपॉन में आ, ऐसे अपॉन लगा, याद करने का तरीका बता रहा हूं, ऐसे याद कर लेना। टेम्परेचर एट Reaumur और अपॉन ऐसे लगाइए, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद क्या, यार लाइट बंद करना जरा ऊपर वाली, सबसे कॉर्नर वाला, गोरे स्विच के बगल वाला, इसके बगल वाला, अ-, अरे गोरे स्विच के बगल वाला, इसके बग, हाँ ये फाबास। अब अभी सो, तो, तो कष्ट हो रहा है, लाओ इधर तो।
ये लड़के हाँ देखिए, temperature at degree Celsius, temperature at Fahrenheit, temperature at kelvin, temperature at Reaumur. अब इसके बाद आप क्या करेंगे, देखिए याद करने का तरीका क्या है इनके बीच में रिलेशन, कि सबसे पहले आपने इस तरह से लिखे सारे टेम्परेचर और लगा दिया नीचे क्या, यपॉन, क्या लगा दिया, यपॉन। अच्छा, अब आप क्या करेंगे, अब आप ये बताइए कि टेम्परेचर एट kelvin माइनस इसका लोवेस्ट पॉइंट कितना है, जीरो। टेम्परेचर एट कैल, अ, ये, अ, Fahrenheit, इसका लोवेस्ट पॉइंट कितना है, 32, क्या है, 32। इसका लोवेस्ट पॉइंट कितना है, 273.15। इसका लोवेस्ट पॉइंट क्या है, जीरो, ठीक, क्या है, जीरो। इसका भी जीरो और इसका भी जीरो। तो सबसे पहले क्या करा, टेम्परेचर, सारे टेम्परेचर्स लिखे और माइनस करा उनके लोवेस्ट पॉइंट को, ठीक है, अपॉन में इसके कितने इक्वल पार्ट हैं, डिवाइडेड बाय 100, इसके 180, इसके 100 और इसके आ गया रिलेशन। यही होता है इनके बीच में रिलेशन, कन्वर्जन किया जा सकता है। नहीं समझे मेरी बात को? तो ये आप क्या तरीका था, जरा एक बार फिर से बताइए क्या तरीका है कि सबसे पहले क्या करोगे, सारे टेम्परेचर लिखोगे, टीसी अपॉन, फिर टीएफ अपॉन, टिक्के अपॉन, टीआर अपॉन। अब नीचे क्या आएगा, सर अपॉन में क्या लिखे जाएंगे, डिवीजन। नीचे क्या लिखे जाएंगे, डिवीजन। Celsius के कितने डिवीजन, 100, Fahrenheit के 180, kelvin के 100, Reaumur के 80, और माइनस किसके साथ किया जाएगा, लोवेस्ट टेम्परेचर। तो डिग्री Celsius का लोवेस्ट टेम्परेचर 0, इसका 32, इसका 273.15, अरे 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 273.15, अरे अरे हाँ हाँ ठीक है, टिक के माइनस 273.15 और टी आर माइनस 80, आपका रिलेशन बन गया, समझ गए ना? तो जीरो, ओके ठीक है, तो आप समझ गए इनका क्या बन गया ये रिलेशन। तो ये सारे थर्मो, कितने thermometer हैं, चार, कौन कौन से, Celsius, Fahrenheit, kelvin, Reaumur, ठीक है। लोवेस्ट पॉइंट इसका क्या है, जीरो, इसका 32, इसका 273 पॉइंट, इसका 0, ठीक है। और स्टीम पॉइंट क्या है ये, ठीक। और इनके बीच का रिलेशन समझ गए कि temperature minus lowest point upon division. मेरी बात समझ गए नहीं समझे? लिख डालिए फटाफट, पूरा का पूरा लिख डालिए।
तो देखिए अब नेक्स्ट टॉपिक हमारा जो है वो है, हेडिंग डाले absolute zero and ideal gas. Absolute zero and ideal gas. देखिए जो हमारा kelvin स्केल था, kelvin स्केल, अ, में, अ, हमने एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ देखी। देखिए आइडियल गैस के बारे में आप क्या जानते हैं, शायद आपको पता होगा आइडियल गैस एक ऐसी गैस है जो ज़ीरो कंप्रेसिबल होती है, इनकम्प्रेसिबल होती है और उसकी विस्कोसिटी क्या होती है, ज़ीरो। और आइडियल गैस की एक डेफिनेशन आपने केमिस्ट्री में पढ़ी होगी कि आइडियल गैस वो गैस है जो एब्सोल्यूट ज़ीरो पर भी लिक्विफाई नहीं होगी और उसका प्रेशर और वॉल्यूम लेकिन क्या हो जाएगा, ज़ीरो। मतलब एक ऐसी गैस जिसका टेम्परेचर आप कम करते जाएं, कम करते जाएं, कम करते जाएं और ऑप्टिमम, अ, टेम्परेचर तक आप पहुंचे, मतलब उसका टेम्परेचर आप लीस्ट जितना कम कर सक-, किया जा सकता है कर दें, और वहां तक भी वो गैस लिक्विफाई ना हो, मतलब अपनी स्टेट को चेंज ना करे। ऐसी गैस को कौन सी गैस बोलते हैं, आइडियल गैस। आइडियल गैस वो गैस है जो कभी अपनी स्टेट को चेंज नहीं करती है, what ever be the situation वो हमेशा गैसेस स्टेट में ही रहेगी और साथ ही साथ उसका प्रेशर और वॉल्यूम भी जीरो किया जा सकता है। अब यहां से हम इसको जरा kelvin स्केल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। हमारा kelvin स्केल ये कहता है कि जो आइस पॉइंट होता है, क्या होता है, आइस पॉइंट। आइस पॉइंट हमारा जो होता है वो होता है आपका, अ, 273.15, ठीक है। और बॉइलिंग पॉइंट कितने पर होता है, जिसे स्टीम पॉइंट बोलते हैं, जरा बताइए। स्टीम पॉइंट होता है 373.15, ठीक। और इसी वक्त सेम टाइम पर Celsius स्केल हमारा क्या होता है, जीरो, और ये कितना होता है, 100, ठीक। तो kelvin का जिस वक्त Celsius स्केल का जीरो है उस वक्त kelvin स्केल का 273.15 है। अगर मैं kelvin स्केल से नीचे जाता जाऊं, जाता जाऊं, जाता जाऊं, जाता जाऊं और कहां तक पहुंचूं, जीरो kelvin तक। कहां तक पहुंचूं, उस वक्त ये डिग्री Celsius में कितना हो जाएगा, minus two seventy three point one five degree Celsius. And this temperature is practically impossible to achieve. ये टेम्परेचर पॉसिबल नहीं है अचीव करना अभी तक, ये बहुत कम टेम्परेचर है। और इसी से हमने आइडियल गैस की एक आइडियल गैस की एक डेफिनेशन बताई, क्या कि kelvin का जीरो जब पहुंचेगा, भाई हर एक स्केल का एक जीरो होना चाहिए। kelvin का, अच्छा जैसे कि आपने देखिए कि Fahrenheit ने 32 लिया तो 32 से जीरो पे जाना चाहिए, हर एक स्केल का जीरो तो होना चाहिए, एक जीरो पॉइंट होना चाहिए ना, न्यूमेरिक जीरो। तो उसी तरह से आप देखिए kelvin स्केल जिस वक्त हमारा Celsius ने बोला कि भाई मेरा जो जीरो है, जीरो से काउंट करोगे तो जीरो डिग्री Celsius तब बोलना जब आइस फ्रीज हो जाए।
इन्होंने कहा जीरो kelvin, इन्होंने कहा कि जब आइस फ्रीज हो, मतलब सॉरी आइस फ्रीज को उल्टा बोल रहा हूँ, अगर वाटर फ्रीज हो तो आप उसको क्या बोलना है, जीरो डिग्री Celsius, जिसे आइस पॉइंट बोलते हैं। इन्होंने कहा जब वाटर फ्रीज हो तो उसको बोलो 273.15, क्या बोलो 273.1। तो kelvin से बोला गया क्या जीरो kelvin भी, कहते हैं बिल्कुल है। अब अगर जीरो kelvin तक जाओगे तो इसका मतलब उस वक्त डिग्री सेल जो फेरेन Celsius स्केल है वो कितने तक जाइए, कितने तक जाना चाहिए, minus two seventy three point one five. आप समझ सकते हैं बहुत, आप अभी आप दो डिग्री में ठिठुर रहे हैं कि ठंड लग रही है, ठंड लग रही है। तो और रशिया के कई स्टेट ऐसे हैं जहाँ पर temperature minus sixty fifty degree Celsius तक रहता है, ठीक है। वहाँ पर टेम्परेचर इतना जा, जा, कम होता है कि वहाँ सर्वाइव करना मुश्किल होता है, वहाँ के लोगों के लिए मतलब लाइफ बहुत टफ होती है, ठीक। हमारे जो सोल्जर्स हैं जो सियाचिन और इतनी हाइट पर रहते हैं, वहाँ temperature minus twenty thirty degree Celsius तक रहता है, फिर भी वो वहाँ पर आप देखते हैं बड़ी मुस्तैदी के साथ हम लोगों की सुरक्षा करते रहते हैं। इतने टेम्परेचर, और आप लोग दो डिग्री में ठंडी लग रही है, हम आनी पड़ेंगे, आज हमको बहुत ज़्यादा हो रहा है, थोड़ा लेट कर दिया, ऐसे आपकी सिचुएशन है, ठीक। तो इसी को बोलते हैं कमज़ोर हो जाना, है ना। <laughs> तो अब क्या है कि kelvin ने कहा कि भैया जीरो kelvin जो हमारा टेम्परेचर है, ये zero Kelvin temperature is practically impossible to achieve, और आइडियल गैस एक ऐसी गैस है जो यहाँ तक पहुँच जाएगी तब भी वो अपनी स्टेट को चेंज नहीं करेगी। मतलब आइडियल गैस एक ऐसी गैस है जो कभी फ्यूचर में हमको मिल गई और उसको हम जीरो kelvin तक ले गए तब भी वो अपनी स्टेट को चेंज नहीं करेगी। जितनी रियल गैसेज हैं वो सारी की सारी इस, इस स्टेट तक पहुँचने से पहले लिक्विड, लिक्विफाई हो जाती हैं। वो गैस से किसमें कन्वर्ट हो जाती हैं, लिक्विड में, और लिक्विड से किसमें आ जाएँगी, सॉलिड में। लेकिन आइडियल गैस वो गैस है जो इस टेम्परेचर तक पहुंचकर भी क्या नहीं होगी, लिक्विफाई नहीं होगी, बस उसका प्रेशर और वॉल्यूम क्या हो जाएगा, जीरो। अब इसका मतलब क्या है, आपने चार्ल्स लॉ के बारे में सुना होगा, सुना है ना Charles law,
चालीस है भाई।
V T is equal to V naught one plus T divided by two seventy three point one five comma three, यानी कि एक बहुत बड़ी मिस्ट्री में है ये। V T is equal to V naught one plus T upon two seventy three point one five, मेरी बात समझे? और अगर मैं इसका जिराफ बनाऊँ, क्या बनाऊँ, जिराफ, तो ये जिराफ मेरा जो है ये यहाँ पर जाता है कि आ, अब देखिए यहाँ पर मैं अगर आपसे बताऊँ ये डिग्री Celsius, ये 273.15 है, ठीक है। तो अब आप देखिए कि ये जो मेरा टेम्परेचर है ये होगा 273.15 मान लेता हूँ उसमें, तो इसमें कुछ ना कुछ तो इसका वॉल्यूम होगा ही होगा, तो यानी कि हमारा ग्राफ ऐसे जाता है, सीधा ऐसे। ये हमारा जो वॉल्यूम वर्सेस टेम्परेचर ग्राफ है, इधर क्या आ रहा है वॉल्यूम और इधर क्या आ रहा है टेम्परेचर। तो 273, अगर मैं मान लो यहाँ पर, आ, मतलब ये 273.15 जो है यहाँ पर कुछ ना कुछ तो वॉल्यूम हो गई होगा। अब आप इसका उल्टा सोचिए, अगर मैं टेम्परेचर को कहाँ तक पहुंचाऊं, माइनस टू सेवेंटी थ्री पॉइंट कहाँ तक, वन फाइव तक, तो टेम्परेचर बढ़ने के साथ वॉल्यूम बढ़ता है, तो टेम्परेचर कम होने के साथ वॉल्यूम क्या होगा, कम होगा। तो वॉल्यूम कम होता जाएगा, कम होता जाएगा, कम होता जाएगा, कम होता जाएगा, और एक पॉइंट पर आकर वॉल्यूम क्या हो जाएगा, जीरो। और जहां पर किसी गैस का वॉल्यूम जीरो हो जाएगा तो वो टेम्परेचर हमारा एब्सोल्यूट टेम्परेचर, एब्सोल्यूट टेम्परेचर कहलाएगा, जिसको बोला जाएगा जीरो kelvin. क्या बोला जाएगा, जीरो kelvin. मेरी बात समझे कि नहीं समझे? अच्छा एक, अ, काम करते हैं, इसको Celsius कर लेते हैं तो थोड़ा आप कंफ्यूजन नहीं होगा। ये जीरो डिग्री Celsius है, ठीक है, टेम्परेचर हमारा डिग्री Celsius में, किसमें, तो जीरो डिग्री Celsius पर हमारा टेम्परेचर ही आएगा। लेकिन वही टेम्परेचर अगर minus two seventy three point one five तक ले जाओ, यानी यहां तक, तो यहां पर पहुंचोगे तो इसका मतलब वॉल्यूम देखो, ये वॉल्यूम एक्सिस है, तो वॉल्यूम एक्सिस को जब आपने ग्राफ को पीछे की तरफ एक्स्ट्रापोलेट किया, ऐसे पीछे की तरफ बढ़ाया, तो आपने देखा कि इस पॉइंट पर जाकर वॉल्यूम क्या मिला, जीरो, और ये टेम्परेचर कितना होता है, minus two seventy three point one five. यहां पर जरा टी की वैल्यू रखो, यहां पर रखो put T is equal to minus two seventy three point one five, तो V T is equal to क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? भाई आप यहाँ पर minus two seventy three point one five रख के देख लीजिए। ये आपने चार्ल्स लॉ ने इक्वेशन दिया था कि टेम्परेचर बढ़ने के साथ वॉल्यूम बढ़ता है और टेम्परेचर कम होने के साथ वॉल्यूम कम होता है। तो टेम्परेचर अगर आप कम करते करते minus two seventy three point one five degree Celsius तक ले जाइए तो टी की जगह कितना आएगा, minus two seventy three point one five, तो ये वन बचेगा, तो वन माइनस वन क्या हो जाएगा, जीरो, यानी वॉल्यूम क्या हो गया, जीरो, यानी कि एब्सोल्यूट जीरो, यानी minus two seventy three point one five degree Celsius पे किसी भी गैस का वॉल्यूम क्या हो जाना चाहिए, जीरो। लेकिन वो वॉल्यूम क्या हो जाना चाहिए, जीरो, यानी कि ये एब्सोल्यूट जीरो जो है, जिसको हम जीरो kelvin बोलते हैं, ये हमारी आइडियल गैस को डिफाइन करने का काम करता है। क्यों? क्योंकि कोई भी गैस यहां तक नहीं पहुंच पाती। आप किसी भी गैस को यहां तक पहुंचाने की कोशिश करिए, उससे पहले ही वो अपनी स्टेट को क्या कर देगी, चेंज। और ये इक्वेशन सिर्फ किसके लिए है, गैस के लिए, तो यानी कि ये लॉ वहां पर फिर नहीं लगेगा। मेरी बात समझे कि नहीं समझे? यानी कि minus two seventy three point one five degree Celsius का टेम्परेचर प्रैक्टिकली अचीव करना क्या है, मुश्किल। और यहीं पर P T is equal to P naught one plus T by two seventy three होता है। जैसे आपने वॉल्यूम वर्सेस टाइम बनाया है, वैसे प्रेशर वर्सेस टाइम बनाइए, तो इस जीरो kelvin पर पहुंचकर प्रेशर भी क्या हो जाएगा, जीरो। यानी आइडियल गैस क्या होती है, आइडियल गैस वो गैस होती है जो एब्सोल्यूट जीरो यानी जीरो kelvin पर भी अपनी स्टेट को चेंज नहीं करती है, और उसका प्रेशर और वॉल्यूम क्या हो जाता है, जीरो। प्रेशर और वॉल्यूम क्या हो जाता है, मतलब आप समझ रहे हैं वॉल्यूम जीरो होने का मतलब समझ रहे हैं। लॉजिकली सोचिए, आप यहाँ पर है, आपने कुछ ना कुछ वॉल्यूम तो ऑक्यूपाई किया हुआ है ना, एक छोटा सा आप पेन भी लाएंगे, ये मार्कर है, इसने भी कुछ ना कुछ वॉल्यूम ऑक्यूपाई किया ना, लेकिन आइडियल गैस का वॉल्यूम क्या हो गया, जीरो, वो कोई स्पेस ही ऑक्यूपाई नहीं करेगी। इमेजिन करिए कि क्या सिचुएशन है, आपने बस सुन लिया, अच्छा, अच्छा हाँ pressure volume zero, okay okay. Imagine करो कि प्रेशर जीरो मतलब वो कोई प्रेशर एक्सर्ट नहीं कर रही होगी, जबकि गैस हमेशा क्या एक्सर्ट करती है, प्रेशर, और उसका वॉल्यूम भी क्या होगा, जीरो। मतलब वॉल्यूम जीरो होने का मतलब वो कोई स्पेस भी ऑक्यूपाई नहीं कर रही होगी। सुनने में अजीब सा लगता होगा, इसे क्या बोला जाता है, आइडियल गैस। आइडियल गैस समझे, इसीलिए प्रैक्टिकली ये गैस हमें आज तक नहीं मिली है, लेकिन इन कॉन्सेप्ट, इन फॉर्मूलाज के बेस पे हमने बनाया कि भाई कोई ना कोई एक ऐसी गैस जरूर होगी जो क-, किसी ना किसी, अ, स्टेट, मतलब कोई ना कोई एक ऐसी गैस होनी चाहिए आइडियल, जैसे आइडियल गैस बोलते हैं, जो इस टेम्परेचर तक भी पहुँच जाए और पहुंचकर उसका वॉल्यूम भी जीरो हो जाए, प्रेशर भी जीरो हो जाए, लेकिन वो अपनी स्टेट को चेंज ना करे। बाकी जितनी भी रियल गैसेस हैं इस टेम्परेचर तक पहुँचने से पहले पहले ही अपनी स्टेट को क्या कर देती हैं, चेंज कर देती हैं। और ये लॉ आपको पता ही गैस का है, है ना, बॉयल्स लॉ, चार्ल्स लॉ, ये सब गैस के ही लॉ हैं। तो जब स्टेट ही चेंज हो गई तो लॉ लग, नहीं लगेगा। अरे नहीं समझे, लिखो ये, आ, लिखो जरा <clears throat> आइडियल गैस लिखिए। A gas is said to be ideal, जल्दी जल्दी लिखिए, a gas is said to be ideal if at absolute zero, if at absolute zero bracket में minus two seventy three point one five degree Celsius.
Sir ideal है।
A gas is said to be ideal if at uh, क्या लिखा, at absolute zero bracket में minus two seventy three point one five degree Celsius, the pressure and volume of gas becomes zero, the pressure and volume of gas becomes zero, but its state does not change, but its state does not change, but its state does not change. और आप चाहें तो ये भी लिख सकते हैं,
Minus two seventy three point one five degree में।
Degree Celsius.
हाँ degree Celsius, one plus T upon two seventy three point one. Temperature बढ़ाने पर वॉल्यूम भी बढ़ता है और टेम्परेचर बढ़ाने पर प्रेशर भी बढ़ता है। तो minus two seventy three degree Celsius पर प्रेशर और वॉल्यूम दोनों क्या हो जाएँगे, जीरो। ठीक है, और ये कैसे पता पड़ा, पता चला कि अगर हम वॉल्यूम वर्सेस टाइम ग्राफ बनाए तो यहाँ से स्टार्ट होता है। अगर हम इसे पीछे की तरफ एक्स्ट्रापोलेट करें तो जहाँ पर जाकर वॉल्यूम जीरो मिल रहा है वो टेम्परेचर कितना होना चाहिए, माइनस टू सेवेंटी थ्री। कैसे पता चला माइनस टू सेवेंटी थ्री? वो यहाँ से पता चला। हमको वॉल्यूम जीरो चाहिए तो वॉल्यूम जीरो होने के लिए यहाँ पर वन माइनस वन हो जाना चाहिए भैया। तो वन माइनस वन कैसे होगा, जब नीचे और ऊपर वैल्यूज क्या हो सेम, यानी कि वो टेम्परेचर होना चाहिए minus two seventy three point one five. यानी कि वहाँ से पता किया गया कि by Charles law minus two seventy three point one five वो टेम्परेचर है जहाँ पर वॉल्यूम क्या हो जाएगा जीरो, और minus two seventy three point one five वो टेम्परेचर है जहाँ प्रेशर भी क्या हो जाएगा जीरो। तो यानी कि एब्सोल्यूट जीरो पर किसी भी गैस का प्रेशर और वॉल्यूम क्या हो जाना चाहिए जीरो, लेकिन कोई भी गैस वहाँ तक आज तक पहुँच नहीं पाई, उससे पहले ही उसका स्टेट क्या हो जाता है चेंज। तो यहीं से एक नई थ्योरी आई किस गैस की, आइडियल गैस की, कि आइडियल गैस एक ऐसी इमेजिनरी गैस है जो minus two seventy three point one five तक पहुंचेगी भी और अपनी स्टेट को चेंज नहीं करेगी और उसका प्रेशर और वॉल्यूम क्या हो जाएगा जीरो, जो कि एक प्रकार की कैसी गैस है, काल्पनिक।
सिर्फ मैं जानता हूँ उसके बारे में। आ, अब हम आगे बढ़ते हैं, हेडिंग डालिए thermal expansion. Thermal expansion, thermal expansion. देखिए thermal expansion क्या होता है? हाँ, expansion. जब हम किसी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो देखा गया है कि उस बॉडी का टेम्परेचर बढ़ाने पर उसकी डायमेंशंस में चेंज आता है, उसकी लेंथ भी बढ़ती है, उसकी विड्थ भी बढ़ती है, ठीक है, उसका एरिया भी बढ़ता है, इवन उसका वॉल्यूम भी बढ़ सकता है टेम्परेचर को बढ़ाने पर। और कम करने पर लेंथ कम हो सकती है, वॉल्यूम कम हो सकता है, टेम्परेचर कम हो सकता है, इवन डेंसिटी में भी चेंज आ सकता है। यानी कि टेम्परेचर में चेंज लाने पर डायमेंशंस में चेंज आता है, और किस प्रकार से चेंज आता है यही हमें यहाँ पर देखना है। तो हमारे तीन expansion देखे गए हैं मेनली। एक होता है आपका linear expansion, एक होता है superficial expansion यानी जिसे एरियल expansion भी बोला जाता है, और एक होता है cubical expansion जो हमारा वॉल्यूमेट्रिक expansion है। तो इनको हम अभी जरा समझेंगे। आप सबसे पहले तो समझ गए कि अगर आप किसी बॉडी के टेम्परेचर में चेंज करेंगे तो उसकी डायमेंशन में चेंज आता है। आप किसी वायर को लेके हीट करिए, उसकी लेंथ बढ़ जाएगी। आप किसी वायर को कूल डाउन करिए, उसका लेंथ पहले से क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। इसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन क्या है, हमारे यहाँ जो ट्रे-, रेलवे ट्रैक्स होते हैं उनमें जो रेल बनाई जाती है, मतलब जो ट्रैक होता है आयरन का, उसमें जगह जगह पर छोटा सा गैप छोड़ा जाता है। क्यों? क्योंकि जब गर्मी के दिनों में टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है तो आयरन थोड़ा सा एक्सपेंड होता है, तो बीच में गैप छोड़ देते हैं कि वो उस एक्सपेंशन की वजह से कहीं वो हमारा ट्रैक जो है वो थोड़ा टिल्टेड विल्टेड ना हो जाए और ट्रेन जो है हमारी डी रेल ना हो जाए, तो इसलिए थोड़ा सा गैप छोड़ दिया जाता है। हमारे जो इलेक्ट्रिसिटी वायर होते हैं वो पूरे टाइट नहीं बांधे जाते हैं, वो थोड़े से लूज़ रखे जाते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी वायर को थोड़ा लूज़ रखने का रीज़न ये होता है कि गर्मी के दिनों में टेम्परेचर बढ़ता है तो वायर की लेंथ बढ़ेगी, ठीक, तो ठीक है, कोई बात नहीं, थोड़ा बढ़ जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन सर्दी, जैसे अभी का टेम्परेचर सर्दी का टाइम चल रहा है, तो हमारे जो इलेक्ट्रिसिटी वायर हैं अगर आपने उनको बिल्कुल टाइट बांध रखा है तो उन पर एक एक्स्ट्रा लोड आएगा, क्योंकि वो कॉन्ट्रैक्ट होंगे, टेम्परेचर कम होने से लेंथ कम होगी, तो हो सकता है वो केबल टूट जाए, डैमेज हो जाए। तो इसलिए हम जो केबल्स हैं उनको भी थोड़ा सा क्या करते हैं, लूज बांधते हैं। तो expansion की वजह से, हाँ,
सब ब्रिज में भी ऐसा होता है ना?
ब्रिज में भी ऐसा होता है, हमारे जो ब्रिजेस बनाए जाते हैं उनमें भी गैप छोड़ा जाता है। आपने देखा होगा ब्रिजेस में हल्का हल्का बीच में आयरन की प्लेट पड़ के थोड़ा सा गैप रहता है, क्योंकि expansion तो हर एक बॉडी में चेंज आएगा ही आएगा। मतलब आप आपने देखा होगा, आप लोगों ने तो खैर नहीं देखा होगा, बैलगाड़ी के बारे में सुना होगा आपने। तो बैलगाड़ी का जो पहिया होता है वो लकड़ी का होता है, और उस वो लकड़ी के पहिए को मजबूती देने के लिए उसके ऊपर आयरन की एक फिल्म लगी होती है, ऐसे पूरी, आपके में क्वेश्चन आएगा भी वो, ऐसे फिल्म लगी होती है, ठीक है, एक सर्कुलर फिल्म उसके ऊपर चढ़ा दी जाती है डायमीटर मतलब सरकमफ्रेंस पे, ताकि जब रोड पे चले तो फ्रिक्शन कम मिले और थोड़ा सा जो है वो लकड़ी का पहिया है उतना इलास्टिक तो है नहीं, टूटने के भी चांस हैं। तो वो कैसे चढ़ाया जाता है भैया? तो वो जो रिंग होती है, वो रिंग की जो डाया होती है, जो रेडियस होती है, वो पहिए की रेडियस से कम होती है एट नॉर्मल टेम्परेचर। फिर उसको गर्म किया जाता है उस फिल्म को, तो वो एक्सपेंड हो जाती है। फिर पहिए के ऊपर चढ़ा के दोबारा ठंडा किया जाता है। तो जब वो आपने उसको फिल्म को, अ, मतलब जो लोहे की एक प-, फिल्म सी है सर्कुलर, उसको जब आपने हीट करा तो उसकी लेंथ बढ़ गई, वो, अ, काफ़ी बड़ी हो गई। आपने उसको पहिए के ऊपर चढ़ा दिया, तो पहिए के ऊपर चढ़ाने के बाद फिर आपने उसको ठंडा कर दिया, तो फिर वो अपनी इनिशियल डायमेंशन में गई। लेकिन अब चूंकि उसकी रेडियस कम थी और आपने उसे रखा है कहाँ पर, पहिए में, जिसकी रेडियस ज़्यादा है, तो पहिए को कस के पकड़ लेती है और फिर उससे रिंग में भी मजबूती, मतलब आपका जो पहिया है वो मजबूत हो जाता है। तो एक्सपेंशन का आपको पता ही है कि एक्सपेंशन मतलब किसी भी बॉडी के अगर आप टेम्परेचर में चेंज लाओगे तो उसकी डायमेंशन को भी चेंज किया जा सकता है, कम भी किया जा सकता है, बढ़ाया भी जा सकता है। तो on the basis of different experiment हमने तीन एक्सपेंशन बनाए हैं, जिसमें पहला होता है हमारा linear expansion. क्या होता है? Linear expansion. तो linear expansion क्या कहता है जरा देखिए। <clears throat> Linear expansion, ओए! तो देखिए सबसे पहला हम लोग जो एक्सपेंशन, नहीं, बैठे, बैठे रहो, बैठे रहो, वो है linear expansion. क्या है? Linear expansion. अब linear expansion क्या कहता है कि किसी भी बॉडी की जो है लेंथ में जो चेंज आता है, जिसे बोलते हैं delta L, it is directly proportional to initial length of wire. जितना वायर की इनिशियल लेंथ ज्यादा होगी, चेंज इन लेंथ टेम्परेचर में चेंज लाने पर उतना ज्यादा उसमें लेंथ में चेंज आएगा। मेरी बात समझ रहे हैं भाई? आपके पास एल्यूमिनियम का एक छोटा वायर है, ठीक, और सेम डायमेंशन का एल्यूमिनियम का एक बड़ा वायर है, तो लेंथ बढ़ाने पर किसकी ज्यादा लेंथ बढ़ जाएगी? जिसकी इनिशियल लेंथ पहले से ज्यादा थी, यानी कि change in length is directly proportional to what? Initial length. अच्छा, इसकी एक मॉलिक्यूलर थ्योरी बड़ी अच्छी है कि टेम्परेचर बढ़ाने पर बॉडी एक्सपेंड ही क्यों करती है, तो इसका बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट है कि आप अभी पढ़ेंगे। मैं अभी इसलिए नहीं बता रहा हूँ कि थोड़ा सा टेक्निकल है, आपको समझ, उसमें पोटेंशियल एनर्जी और स्टेबल अनस्टेबल की एक बात आती है, वो अभी हम देख लेंगे। अभी पहले हम वो देखते हैं जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। Delta L is directly proportional, directly proportional to L, यानी कि किसी भी वायर की जितनी ज्यादा लेंथ होगी इनिशियल लेंथ जितनी ज़्यादा होगी उसका चेंज इन लेंथ भी उतना आएगा। और also change in length is directly proportional to change in temperature. जितना ज़्यादा टेम्परेचर में चेंज लाओगे, जितना ज़्यादा टेम्परेचर में चेंज लाओगे उतना ज़्यादा ही आपका क्या होगा, जितना ज़्यादा आप टेम्परेचर में चेंज लाएँगे, अरे ये आउट फोकस क्यों हो रहा है, जितना ज़्यादा आप टेम्परेचर में चेंज लाएँगे चेंज इन लेंथ भी उतनी ज़्यादा होगी, होगी कि नहीं होगी भाई? आप अगर कम टेम्परेचर चेंज करोगे तो कम लेंथ में चेंज आएगा, ज़्यादा टेम्परेचर चेंज करोगे तो ज़्यादा लेंथ में चेंज आएगा। यानी कि change in length is directly proportional to L and change in length is directly proportional to what, delta T. अगर दोनों इनइक्वलिटीज को मिला दिया जाए तो change in length is directly proportional to L delta T, और प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटता है, कांस्टेंट आता है, यहाँ पर कांस्टेंट आता है अल्फा। क्या आता है? Alpha, alpha L delta T, जहाँ पर अल्फा क्या कहलाता है? कोफिशिएंट ऑफ linear expansion. क्या कहलाता है? कोफिशिएंट ऑफ linear expansion. लिख देता हूँ, कोफिशिएंट ऑफ linear expansion कौन सा है? Linear expansion. मेरी बात समझ गए? और यहाँ से अगर आप अल्फा को निकालो तो वो आता है delta L upon L delta T. Alpha, alpha is equal to क्या होता है? Delta L upon L delta T. और यहाँ से मैं अल्फा को डिफाइन कर सकता हूँ कैसे? If the initial length of wire is 1 metre and change in, uh, temperature is unit degree. What? Unit degree. ना मैं यूनिट डिग्री Celsius बोल रहा हूँ, ना यूनिट डिग्री आपको Fahrenheit बोल रहा हूँ, मैं यूनिट डिग्री कुछ भी हो सकता है। Celsius में कर रहे हो तो यूनिट डिग्री Celsius, Fahrenheit में कर रहे हो तो यूनिट डिग्री Fahrenheit, Reaumur में कर रहे हो तो यूनिट डिग्री Reaumur, और अगर kelvin में कर रहे हो तो यूनिट kelvin. ठीक है, तो अल्फा इज इक्वल टू आता है delta L. Alpha is equal to क्या आता है? Delta L. यहाँ से हमने कोफिशिएंट ऑफ linear expansion को एक्सप्लेन करा, क्या कि coefficient of linear expansion is numerically equal to change in length of wire, change in length of wire per unit initial length per unit degree rise in temperature, per unit initial length per unit degree rise in temperature. पर क्यों आएगा? क्योंकि अपॉन में आ रहा है, पर सेकेंड तो अपॉन में सेकेंड पढ़ते हो ना, मीटर पर सेकेंड मतलब metre upon second, kilometre per hour तो जो अपॉन में जाता है पर आवर मतलब इन ईच होता है ना। तो यहाँ पर क्या हो गया, फिर से सुनिए, coefficient of linear expansion is numerically equal to change in length of a wire per unit initial length per unit degree rise in temperature, per unit initial length per unit degree rise in temperature. एक बार जरा सभी लोग एक सुर में बोल दीजिए क्या डेफिनेशन इसकी। Coefficient of linear expansion is numerically equal to change in length of a wire per unit initial length per unit degree rise in temperature. मेरी बात समझ गए? तो यहाँ से आपने अल्फा को डिफाइन कर लिया और ये काफी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, कई बार आपके लिए एक दो नंबर की आ जाएगी, आप इसे अभी लिख लेंगे। अरे हाँ ना बोलना पड़ेगा भैया, ठीक है। अच्छा एक बात बताइए, अल्फा की अगर मैं एसआई यूनिट की बात करूं तो क्या आएगी एसआई यूनिट? तो अब आप देखो अल्फा की यूनिट अगर निकालनी है, ऊपर डेल्टा एल मीटर, नीचे delta L metre, metre metre cut गया, अपॉन में kelvin माइनस वन, या मतलब क्या आ जाएगी एसआई यूनिट आ जाएगी kelvin माइनस वन। मेरी बात समझ गए? एसआई यूनिट kelvin होती है टेम्परेचर की, तो kelvin माइनस वन आ गया। अच्छा अब आगे बढ़ते हैं भैया, इसी को थोड़ा सा फॉर्मूला और आगे बनाया गया। कैसे? मान लो, मानने में कोई बुराई नहीं है, लेट इनिशियल लेंथ, कौन सी लेंथ? इनिशियल लेंथ, कौन सी लेंथ? इनिशियल लेंथ कितनी है? एल वन, और, अ, लेंथ, अ, फाइनल लेंथ कितनी है? फाइनल लेंथ कितनी हो गई? एल टू। तो चेंज इन लेंथ क्या होगा बताओ? अगर मैं चेंज इन लेंथ पूछूं और ये जो टेम्परेचर, ये जिस टेम्परेचर पर लेंथ थी वो टी वन है, और ये जिस टेम्परेचर पर लेंथ थी वो क्या है? टी टू। क्या है? टी टू। तो अब आप बताइए change in length delta L is equal to क्या हो जाएगा? L two minus L one, L two minus L one, जहां पर एल वन इनिशियल लेंथ और एल टू क्या है? फाइनल लेंथ। अगर डेल्टा एल की वैल्यू मैं यहां पर रख दूं तो क्या हो जाएगा? L two minus L one is equal to alpha L one delta T. L one क्यों लिख दिया? क्योंकि इनिशियल लेंथ कितनी ले ली? एल वन। तो एल वन को उठा के इधर भेज दो, तो L two is equal to क्या कॉमन आ जाएगा? L one within a bracket one plus alpha delta T. मेरी बात समझ गए? ये एक और फॉर्मूला मिल गया। कहीं कहीं पर आपको ऐसे भी लिखा मिलेगा एल टी यानी टी डिग्री Celsius पर temperature is equal to L naught यानी initial temperature one plus alpha delta T. तो आप इसमें टेंशन ना लीजिएगा, दोनों का मतलब एक ही है। वेयर यानी कि जहां डेल्टा टी क्या है? T two minus T one. इन पर न्यूमेरिकल्स हैं इसलिए मैं आपको बता रहा हूं, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझिएगा। ये कौन सा expansion हो गया? Linear expansion. अब आता है superficial expansion. अब superficial expansion क्या होता है? Superficial expansion मतलब एरियल expansion. क्या होता है? Aerial expansion. अरे क्या होता है? Aerial expansion. अब एरियल expansion में क्या होता है कि हमारा एरिया चेंज होता है। मान लो आपके पास एक टू डायमेंशनल ऑब्जेक्ट है, जैसे कि एक एल्यूमिनियम शीट है। क्या है? आपने एल्यूमिनियम फॉइल देखा है ना, वो आपका टू डायमेंशनल ऑब्जेक्ट है क्योंकि उसकी थिकनेस क्या है? नेग्लिजिबल है। तो अगर आप किसी शीट का टेम्परेचर बढ़ाओगे तो एरिया बढ़ेगा। क्या बढ़ेगा? अच्छा, अब हम क्या सोचते हैं, अच्छा अच्छा एरिया बढ़ेगा तो लेंथ तो बढ़ नहीं रही होगी। अरे भैया अगर एरिया बढ़ रहा होगा तो लेंथ ऑटोमेटिकली बढ़ रही होगी। नहीं समझे मेरी बात को? यानी कि जब linear expansion हो रहा है तो मतलब लेंथ बढ़ रही है, जब superficial expansion हो रहा है तो एरिया भी बढ़ रहा है और लेंथ भी बढ़ रही है। यानी कि superficial expansion में दो expansion अपने आप हो रहे होते हैं। कौन कौन से?
एरियल, superficial और लीनियर। मेरी बात समझ गए? लेकिन अब देखिए यहाँ से थोड़ा आसान है, आपको एज इट इज वैसे ही लिखना है। डेल्टा एल नहीं, delta A is directly proportional to A, जितना ज्यादा इनिशियल एरिया उतना ज्यादा change in area. Delta A is directly proportional, देखो लिखने में लगे पड़े, समझ ले ए, समझ ले। Delta A is directly proportional to what? Delta T. अगर आप दोनों इनइक्वालिटीज को मिला दो तो delta A is directly proportional to what? A delta T. Proportionality का साइन हटेगा, क्या आएगा? कांस्टेंट। कांस्टेंट आता है बीटा ए डेल्टा टी। क्या आता है? कांस्टेंट आता है बीटा, और बीटा को क्या बोलते हैं? Coefficient ऑफ superficial expansion. क्या बोला जाता है? Coefficient ऑफ superficial expansion. यानी कि मैं लिखूंगा कि ए, बीटा जो है हमारा कांस्टेंट है और इसको बोलते हैं coefficient of
Superficial.
superficial expansion. समझ गए ना? Coefficient of what? Superficial expansion. खुद लिख लेना। अच्छा, बीटा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? बीटा इज इक्वल टू निकालो तो delta A upon A delta T. जिससे पूछूंगा वो डेफिनेशन बताएगा। यहां से बीटा को डिफाइन करा जा सकता है। If A is what? 1 metre square और डेल्टा टी इज व्हाट है?
One degree. One degree.
1 डिग्री, डेल्टा 1 डिग्री, तो बीटा इज इक्वल टू क्या आ जाएगा? डेल्टा ए। क्या एक्सप्लेन करोगे बीटा के बारे में? कि coefficient of superficial expansion is numerically equal to change in area per unit initial area per unit degree rise in temperature. अरे हमारी बात समझ आई कि नहीं आई? इसको कौन सी इक्वेशन, अ, तीन लाइनें यहाँ भी क्या कर दोगे? फोड़ दोगे। इन तीन लाइनों में फोड़ के मतलब अपनी लाइनें खुद लिख लेना, समझ गए? और बीटा की भी ऐसा यूनिट क्या आएगी बताओ? ऐसा यूनिट, ऊपर भी एरिया नीचे भी एरिया, तो एरिया एरिया कट गया, kelvin इनवर्स क्या आएगी? Kelvin इनवर्स। हाँ ना बोलना पड़ेगा भैया। अच्छा, इसके बाद फिर सेम वैसे ही कि initial area A one final area A two, तो चेंज इन, अरे समझे कि नहीं समझे? तो पूरा लिखने की जरूरत नहीं है हम लोगों को, बिल्कुल नहीं समझे। जैसे यहाँ पर लिखा है इनिशियल लेंथ एल वन, तो लिखोगे initial area A one final area A two, तो चेंज इन एरिया कितना आ जाएगा? A two minus A one. अरे नहीं समझे, आसान है। तो आप मैं डायरेक्ट रिजल्ट लिख दूं ना, यानी कि ऑल जो क्या लिखेंगे? Although A two is equal to A one one plus beta delta T. या फिर कहीं कहीं पर आपको यह भी मिला, मिले, मिले A T is equal to A naught one plus beta delta T. अरे समझे कि नहीं समझे? A T is equal to A naught one plus beta delta T, जहां पर ए टी क्या है? टी डिग्री Celsius पर टेम्परेचर, ए नॉट क्या है? सॉरी, ए टी क्या है? टी डिग्री Celsius पर एरिया, ए नॉट क्या है? Initial area. अरे नहीं समझे क्या? पूरा डिराइव करके बताऊं क्या?
नहीं सर।
कितने लोग चाहते हैं कि बता दिया जाए? Raise your hand. सब चाहते हैं कि ना बताया जाए। कितने लोग चाहते हैं ना बताया जाए?
बाकी लोग नो आइडिया पे हैं।
सर आपकी मर्जी।
लिखने, ये, अरे ये लिखो क्या?
नहीं नहीं खुद लिख
सर रहने दो।
अरे खुद लिख लोगे, इनिशियल एरिया फाइनल एरिया। अरे यार ग्यारहवीं में पहुंच गए, अब तो थोड़े बड़े हो जाओ, हैं? नहीं सर एक एक लाइन लिखिए, मैं आ, आबा सा पूरा क्या होता है, आ, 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 आबा,
रहने दो सर, बाय बाय
अब भूल गया मैं, क्या तुम लोग याद है आबा सादा क्या होता है?
क ख ग क ख ग
क ख ग घ, हाँ। <laughs>
सर आवाज आवाज वापस आओ तो यार।
अरे शांत हो जाइए, तो क्या करें?
सर समोसे मंगवाओ।
देखो हाँ वही तो पता नहीं,
कौन बोल रहा है ये बात देख तो लो जरा।
खाना खाना खाना, किसको किसको समोसा खाना है? ऑर्डर करूं फिर अभी घर जाके गार्जियन को बताना जरूर देंगे, गार्जियन को बोल देना जरूर मंगाएंगे।
अभी तो कोई बोल रहा था, अभी तो कोई अभी तो कोई शायद।
तो भरोसा नहीं हो रहा है क्या? अभी रुको ऑर्डर करता हूं मैं, रुक जाओ। आ, कितने समोसे खाओगे बताओ? कितने सम-, दो दो खा लोगे?
हाँ सर आप मंगवाओ तो।
इतने अच्छे नहीं है मैं। सर दो दो इतना अच्छा नहीं हुआ।
मेरे कुछ बोलना सर पूरा मान कुछ बोल ऐसा।
हाँ
Sir per unit length per degree change.
sir syllabus खत्म होने के बाद पार्टी दे देना सर।
हाँ
सर इस न्यूमेरिकली इक्वल टू नहीं नहीं सिलेबस खत्म होने के बाद।
सर सर कोई
सर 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 सिलेबस खत्म होने के बाद पार्टी दे सर इस न्यूमेरिकली इक्वल टू
देख
रिकॉर्डिंग ऑन है।
अबे लिखवाऊंगा ना अभी, क्या
रिकॉर्डिंग ऑन है सर।
रिकॉर्डिंग ऑन। चलिए अब इधर देखिए cubical expansion. अब cubical expansion क्या होता है? Cubical expansion का मतलब होता है वॉल्यूमेट्रिक expansion, यानी कि वॉल्यूम में आने वाला चेंज। तो वॉल्यूम में आने वाला चेंज मतलब हुआ कि वही बात हो गई कि change in volume is directly proportional to initial volume and change in volume is directly proportional to what? Change in temperature. Change, change in what? Temperature. तो अगर आप इन, इस पूरी इक्वेशन को मिला दें तो डेल्टा we is, ए बातें नहीं, delta V is directly proportional to V delta T आएगा। प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटेगा, क्या आएगा? कांस्टेंट। और कांस्टेंट क्या आएगा? गामा है। क्या आएगा? गामा है। ठीक है, तो यहां पर गामा है आता है, जहां पर गामा क्या कहलाता है? कोफिशिएंट ऑफ,
cubical.
खुद ही लिख लेना cubical expansion. अच्छा, तो यहां से गामा को अगर वैल्यू निकालोगे तो क्या आएगा? Delta V upon V delta T. तो अब अगर, अ, E, E, E is equal to E, E, E one metre <laughs> और delta T is equal to unit degree. If, if initial volume is 1, uh, meter, uh, 1 meter cube and, uh, initial change in, uh, मतलब change in temperature is unit degree, then gamma is equal to क्या आ जाएगा? Delta V. Gamma is equal to क्या आ जाएगा? Delta V. तो क्या डिफाइन करेंगे बताओ यहाँ पर कि coefficient of cubical expansion is numerically equal to change in volume Of a cube, of a what, क्योंकि आपने नाम लिखा है cubical expansion, तो of a cube per unit initial volume per unit degree rise in temperature, per unit initial volume per unit degree rise in temperature. ऐसा यूनिट बताओ क्या होगी, बताओ जल्दी, बताओ जल्दी। Kelvin माइनस वन। और बताओ इसमें वो वाला फॉर्मूला बनेगा, वो वाला V two is equal to V one, one plus gamma delta T, या फिर लिख सकते हो क्या, V T is equal to V naught one plus gamma delta T, जहां पर डेल्टा टी क्या है आपका, डेल्टा टी क्या है, T two minus T one. अब एक प्रश्न आप सभी से पूछता हूं कि यहां पर हम cubical expansion क्यों ले रहे हैं, इसका नाम वॉल्यूमेट्रिक expansion क्यों नहीं लिया गया? उसका कारण मैं आपको बताता हूं कि यहां पर हमारा क्यूब जो होता है वही एक ऐसा स्ट्रक्चर है जिसका वॉल्यूम वन मीटर क्यूब हो सकता है, क्योंकि क्यूब की हर एक डायमेंशन वन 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 हो सकती है। क्यूब के अलावा क्यूबाइड ले लो तो एक डायमेंशन चेंज हो जाएगी, तो वो कभी वन नहीं बन पाएगा, ठीक है। और बाकी जिनके भी वॉल्यूम है वो पाई के मल्टीपल होते हैं, four pi R square, two pi R H, pi किसका मल्टीपल होता है, थ्री पॉइंट वन फोर। तो अगर कोई क्वांटिटी थ्री पॉइंट वन फोर का मल्टीपल है तो क्या उसका वॉल्यूम कभी बना सकता है? नहीं। तो इसलिए हमने ज्योमेट्रिकली किसको लिया, क्यूब को, क्योंकि क्यूब हमारा एक ऐसा स्ट्रक्चर है जिसका वॉल्यूम वन हो सकता है प्रैक्टिकली, अगर आप एक ऐसा क्यूब बनाए जिसकी सारी डायमेंशन वन वन वन। अरे नहीं समझे का, लिख रहे लेने का। तो देखिए अब अगली डेरिवेशन हमारी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, वो है Shravani ji relation between alpha beta and gamma. क्यों इतनी टेंशन में है, ठीक है। अल्फा बीटा और गामा में रिलेशन निकालना है। भाई आपको मैंने बताया था कि अगर वॉल्यूमेट्रिक मतलब cubical expansion हो रहा है, मतलब एक क्यूब का वॉल्यूम अगर बढ़ रहा है तो साफ साफ बात है उसके हर एक फेस का एरिया भी बढ़ रहा होगा और लेंथ भी क्या हो रही होगी, बढ़ रही। अब ऐसा तो नहीं है कि लेंथ अपनी जगह, एरिया अपनी जगह, वॉल्यूम अपने आप बढ़ गया, ठीक, ऐसा तो नहीं है। अगर वॉल्यूम बढ़ना है तो सबको बढ़ना पड़ेगा, सब में चेंज आना पड़ेगा, यानी इनके बीच में कोई ना कोई एक रिलेशन जरूर होगा, और वो रिलेशन क्या है आइए उसी को हम ढूंढते हैं। तो हमारे पास एक क्यूब है जिसकी इनिशियल लेंथ एल है, initial area of each face is L square है और इनिशियल वॉल्यूम एल क्यूब है। इनिशियल वॉल्यूम क्या है, क्यूब का वॉल्यूम साइड का क्यूब होता है कि नहीं होता है, यानी एल क्यूब हो जाएगा, एरिया एल स्क्वायर हो जाएगा और इनिशियल लेंथ एल हो जाएगी। मैंने when there is change in temperature is delta T, मैंने माना कि टेम्परेचर में चेंज कितना आ गया, डेल्टा टी। अब अगर टेम्परेचर में चेंज लाओगे बच्चों तो लेंथ भी चेंज होगी, एरिया ऑफ ईच फेस भी चेंज होगा और वॉल्यूम भी चेंज होगा। तो सबसे पहले जरा देखिए, when there is change in temperature is, when the change in temperature is delta T, तो delta L is equal to क्या हो जाएगा बताइए, delta L is equal to हो जाएगा अल्फा एल डेल्टा टी। अरे होगा कि नहीं होगा, अरे हाँ ना बोल दो यार। और हर एक फेस का जो चेंज इन एरिया, अच्छा अब लेंथ जो है, इसका मतलब हमारी लेंथ में जो चेंज आया वो डेल्टा एल आया। कितना आया? डेल्टा एल। मेरी बात समझे कि नहीं समझे? तो अब आप बताइए कि अब अगर लेंथ में चेंज आया है तो एरिया में भी चेंज आया होगा, कंफर्म है। तो एरिया में चेंज क्या आया होगा जरा बताइए। इनिशियल एरिया था ए, चेंज इन एरिया है डेल्टा ए, यानी कि फाइनल एरिया होगा ए प्लस डेल्टा ए। तो मैं यहाँ पर लिखता हूं कि final area of each face, of what, each face, तो ए प्लस डेल्टा ए हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा? पहले तो था A is equal to L square, अब हो जाएगा A plus delta A is equal to L plus delta L का होल स्क्वायर। हाँ ना बोलना पड़ेगा, A plus delta A is equal to L plus delta L का होल स्क्वायर। और आपने पढ़ा है कि delta A is equal to होता है अल्फा ए डेल्टा टी। अरे होता है कि नहीं होता है? तो इसका मतलब <clears throat> मैं क्या करूंगा यहां पर, इसको लिखा ए और इसको लिख दिया अल्फा ए डेल्टा टी। क्या लिख दिया? अल्फा ए, अरे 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 बीटा होता है, क्या होता है? बीटा। तुम लोग भी सो रहे हो, सबकी आत्माएं सो चुकी हैं, घर पे जा चुकी नाश्ते में, ठीक है, बस शरीर जाना है और खाना है गपा गप गपा गप। <laughs> तो ए प्लस ये हो जाएगा बीटा ए डेल्टा टी, ठीक है। और यहां पर क्या लिखोगे, बातें नहीं, एल और डेल्टा एल की क्या, क्या लिखोगे, अल्फा एल डेल्टा टी का होल स्क्वायर। हाँ ना बोलो भाई, इन दोनों में से क्या कॉमन आ जाएगा, ये क्या बचेगा, one plus beta delta T. अगर इधरे ये आया तो उधरे क्या कॉमन आएगा, एल। तो एल जब बाहर आएगा तो एल स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि भाई देखो ऊपर में होल स्क्वायर लगा हुआ है, तो L square is equal to क्या हो जाएगा, one plus alpha delta T का होल स्क्वायर। अब आप देखिए ए स्क्वायर किसके इक्वल है, तो क्या ये कट जाएंगे, ये और ये क्या हो जाएंगे, कट जाएंगे। तो one plus beta delta T is equal to one plus alpha delta T का होल स्क्वायर। तो one plus beta delta T, Ramesh plus Suresh का स्क्वायर तो सुना ही होगा, रमेश का स्क्वायर प्लस सुरेश का square plus two Ramesh into Suresh. तो A square plus B square plus two A B. अरे हाँ ना बोलना पड़ेगा भैया, वन वन कट जाएंगे और हायर डिग्रीज निग्लेक्ट हो जाएंगी। क्यों? क्योंकि अल्फा जो होता है वो बहुत छोटा होता है, less than one, zero point eight two five ऐसा, और चेंज इन टेम्परेचर भी बहुत क्या होता है, स्मॉल। तो ऐसे में स्क्वायर करोगे तो अच्छा देखो अल्फा की वैल्यू लेस देन वन होती है, वो भी ज़ीरो पॉइंट एट टू फाइव ऐसे समथिंग होती है, स्क्वायर करोगे तो और छोटी हो जाएगी। तो ये वैल्यूज इतनी छोटी होती है कि बाकी के रिस्पेक्ट में इनको क्या कर सकते हैं, निग्लेक्ट। तो ये, ये कट गए, ये निग्लेक्ट हो गया, तो क्या बचा, beta delta T Is equal to two alpha delta T. Delta T से डेल्टा टी क्या हो जाएगा? कैंसिल। तो बीटा इज इक्वल टू क्या आ जाएगा? टू अल्फा, या अल्फा इज इक्वल टू कितना आ गया? Beta by two. अरे हाँ ना बोल दो भैया, ये अल्फा और किसके बीच में रिलेशन आ गया? बीटा। लेकिन रुकिए, यही नहीं, अभी और भी है क्या कि अभी हमें, अ, गामा का रिलेशन भी निकालना है।
और थोड़ी डेरिवेशन है।
किसका रिलेशन निकालना है? गामा। तो कोई दिक्कत नहीं है, टेंशन मत लो। क्या मत लो? टेंशन मत लो। इधर देखो, फाइनल वॉल्यूम क्या होगा बताओ। अगर फाइनल वॉल्यूम की बात करूं तो V plus delta V is equal to L plus delta L का होल क्यूब। इनिशियल वॉल्यूम था V is equal to L cube. Initial volume क्या था? V is equal to L cube. Final volume क्या हो गया? V plus delta V is equal to A plus delta L का होल क्यूब। और तुमने ये भी पढ़ा हुआ है, तुमने ये भी पढ़ा हुआ है क्या कि delta V is equal to gamma V delta T. हाँ ना बोलो। ओके, आगे बढ़ते हैं। देखिए, अच्छा V प्लस डेल्टा V की जगह क्या रख दोगे? गामा V डेल्टा T लिख देंगे कि नहीं लिख देंगे? और यहां पर क्या आ जाएगा? L प्लस क्या आएगा बताइए? अल्फा L डेल्टा T का होल क्यूब। तो इसमें से क्या कॉमन आ जाएगा? V। क्या बचेगा? वन प्लस गामा डेल्टा T। इसमें से कितना कॉमन आएगा? L क्यूब। क्या बचेगा? वन प्लस अल्फा डेल्टा T का होल क्यूब। कट जाएंगे। और A प्लस B का होल क्यूब सुना है कभी? A cube plus B cube plus three A square B plus three A B square. लिख देते हैं। A प्लस बी का होल क्यूब होता है A cube plus B cube plus three A square B plus three A B square. अरे हाँ ना बोलो। तो one plus gamma delta T is equal to A cube, one का cube one plus B cube यानी alpha cube delta T cube plus three A square B, A square यानी ए कितना है वन, तो वन का स्क्वायर कितना हुआ वन, तो बचा सिर्फ कितना alpha delta T plus three A B square, A one और बी की जगह क्या आ गया अल्फा स्क्वायर डेल्टा टी का स्क्वायर। वन से वन क्या हो जाएगा कट जाएगा। हायर डिग्रीज क्या हो जाएंगी निग्लेक्ट हो जाएंगी, या वो हायर डिग्री है क्या हो जाएगी निग्लेक्ट हो जाएंगी। तो सिर्फ क्या बचेगा gamma delta T is equal to three alpha delta T. Delta T से डेल्टा टी कट गया तो अल्फा इज इक्वल टू कितना आ गया गामा बाय थ्री। यही नहीं, अभी देखिए Alpha is equal to कितना है? Beta by three. Alpha is equal to कितना है? Gamma by three. So finally अगर मैं इसको इक्वेशन नंबर 101 और इसको इक्वेशन नंबर 201 बनाऊं, 102 बनाऊं, चलिए ठीक है, तो इन दोनों को इक्वेट करने पे क्या पता चलता है कि alpha is equal to beta बटा का 2 और गामा बटा का 3। तो ये इनके बीच का क्या आ गया? रिलेशन। क्या आ गया? रिलेशन। अच्छा एक चीज और सुनिए, सुनिए, अगर मैं चाहता हूं कि यहां से 2 और 3 गायब हो जाए तो पूरी पूरी इक्वेशन में खाने को नहीं मिलेगी, पूरी पूरी इक्वेशन में कितने से मल्टीप्लाई कर दिए? 6 से, तो क्या हो जाएगा? 6 अल्फा, क्या हो जाएगा? 6 alpha is equal to 3 beta is equal to what? 2 gamma. अरे हाँ ना बोलना पड़ेगा, ये भी एक रिलेशन आया, या फिर एक सस्ता सा relation, alpha is to beta is to gamma is 1 is to 2 is to 3, alpha is to beta is to gamma is 1 is to 2 is to 3। लेकिन इन दोनों रिलेशन को भी याद रखिएगा। तो ये था आपका relation between alpha beta and gamma. जल्दी से लिख डालिए इसको।
इम्पोर्टेंट है।
हाँ हाँ बहुत इंपॉर्टेंट है।